चलिए अब हम शुरू करते हैं ज्योग्राफी का रिवीजन। चैप्टर नंबर वन तो हम कई बार पढ़ चुके हैं और रिवीजन भी कर चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से। चैप्टर नंबर वन का नाम है सोलार सिस्टम। सोलर सिस्टम में जो है how does a planet different from a star एक प्लेनेट और स्टार में क्या अंतर होता है? तो पहले तो आप से ये रिक्वेस्ट है कि यदि आपको पूरा समझना है चैप्टर तो उसकी वीडियो अलग है। और यहाँ पर मैं सिर्फ वही क्वेश्चंस डिस्कस करूँगा जो इम्पॉर्टेंट हैं और वैसे तो मैं सारे क्वेश्चंस आपको बताऊंगा, लेकिन वो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके टीचर आपसे पूछ सकते हैं उन पे ज़्यादा फोकस करूंगा और जो बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं एक्चुअली, ठीक है। और दूसरी बात ये भी बता दूं कि यदि आप गूगल मीट वाली क्लास में मुझसे मिल रहे हैं तो आप इस लेसन को देखने के बाद ही मिलें, क्योंकि वहाँ पर मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा और आपको आंसर देते आना चाहिए। तो वो तभी पॉसिबल है जब आप एक तो सबसे पहले इस चैप्टर का रीडिंग वाला वीडियो देखें, दूसरा फिर ये वाला, और तीसरा फिर आप वहाँ गूगल मीट में मिलेंगे मुझसे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो प्लेनेट और स्टार में क्या डिफरेंस है? तो स्टार जो होते हैं वो ह्यूज होते हैं, बड़े होते हैं प्लेनेट से। जैसे सन को ले लें, सन एक क्या है, स्टार है। आप कहेंगे सन स्टार है, हाँ सन एक स्टार है और अर्थ एक प्लेनेट है। तो सन देखिए आप कितना बड़ा है। They are huge in size होते हैं। They emit their own light, वो अपना स्टार जो होते हैं अपना लाइट देते हैं, एमिट करते हैं मतलब वो छोड़ते हैं या आ, उनसे लगातार प्रकाश निकलते रहता है, लाइट निकलते रहता है। दे डू नॉट रिवॉल्व, वो नहीं किसी चीज़ के आजू बाजू घूमते, जैसे सन किसी के आजू बाजू नहीं घूमता, ठीक है। कोई सेलेस्टियल बॉडी, सेलेस्टियल बॉडी का मतलब आकाशीय पिंड के आजू बाजू नहीं घूमते। स्टार्स जो होते हैं वो ट्विंकल करते हैं, ठीक है, टिमटिमाते हैं। अब आप कहेंगे सन तो नहीं टिमटिमाता, तो सन जो है वो बहुत पास है इसलिए वो नहीं टिमटिमाता। बाकी जितने भी दूर हैं वो सन से भी बड़े बड़े स्टार्स हैं, ठीक। फिर है प्लैनेट्स जो होते हैं स्मॉलर होते हैं साइज़ में, साइज़ में उनका जो होता है खुद का ओन लाइट नहीं होता, वो किसी स्टार के आजू बाजू रिवॉल्व करते हैं, घूमते हैं और वो ट्विंकल नहीं करते। फिर है what is mean by solar system, तो सन और एट प्लेनेट और जो है सैटेलाइट, एस्ट्रॉइड्स, ये सब जो होते हैं, ये सारी सेलेस्टियल बॉडी या आकाशीय बॉडी जो होती है वो सोलर सिस्टम कहलाती है और सन जो है उसके सेंटर में है। फिर है नेम ऑल द प्लेनेट. अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि कौन सा प्लेनेट सन के एकदम नियरेस्ट है, कौन सा सेकंड नंबर पर है, कौन सा जो है वो आ, सबसे बिगेस्ट है, कौन सा ब्यूटीफुल प्लेनेट है, कौन सा जो है वो अर्थ के पास है, क्योंकि अर्थ के पास तो वीनस भी है और मार्स भी है, तो आपको पता लगाना है कि दोनों में से कौन सा पास में है, सबसे बिगेस्ट प्लेनेट कौन सा है, सबसे फारदेस्ट प्लेनेट सोलर सिस्टम में कौन सा है, तो ये सबसे नियरेस्ट कौन सा है, ठीक। तो ये सारे क्वेश्चंस जो होते हैं वो यहीं से बनते हैं, तो इनको अच्छे से आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक। आगे हम इनके बारे में और डिस्कस करेंगे, लेकिन आप अपने मन से पहले एक बार सोलर सिस्टम के सारे क्वेश्चंस को प्रिपेयर करिएगा, तो क्योंकि इसी पे क्वेश्चन आते हैं। और इनका क्रोनोलॉजिकल क्रम क्या है, मतलब कि सबसे पहले कौन सा मरकरी, फिर Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। फिर why is Earth called a unique planet, हमारे अर्थ को एक यूनिक मतलब बहुत गजब का प्लेनेट क्यों कहते हैं? तो केवल ऐसा प्लेनेट है, यूनिक का मतलब अद्वितीय होता है जिसके जैसा दूसरा कोई ना हो, ठीक है ना। तो अर्थ को यूनिक क्यों कहते हैं? तो Earth has the right condition of supporting life, क्योंकि यही एक ऐसा प्लेनेट है जहाँ पर लाइफ है, वाटर और एयर अवेलेबल है, ठीक है, और वो एसेंशियल है। अर्थ हैज़ राइट टेम्परेचर है यहाँ पर, और hence Earth is called unique planet. हम क्यों देखते हैं मून का केवल एक साइड, मतलब एक ही तरफ का मून हमें दिखता है, सेकंड साइड हमें नहीं दिखता। तो इसका कारण यह है कि मून जो होता है वो अर्थ के राउंड 27 डेज में रिवॉल्व करता है। It takes exactly the same time to complete one spin, और इस वो एक स्पिन करने में भी इतना ही टाइम लेता है। तो इसलिए हमें मून का जो होता है एक ही फेज़ दिखाई देता है, एक ही तरफ का भाग दिखाई देता है, ठीक है, क्योंकि वो घूमते जाता है वैसे वैसे, ठीक। और कितने दिन लगते हैं मून को? मून को 27 डेज लगते हैं। और अर्थ को कितने दिन लगते हैं सन के आजू बाजू चक्कर लगाने में? 365 एंड 1.4 डेज लगते हैं, ठीक है। One three hundred and sixty four five and one by four, one point four नहीं, वन बाय फोर डेज। फिर आते हैं, या सिक्स आवर्स भी आपको कह सकते हैं, three hundred sixty five days and six hours. फिर व्हाट इज़ यूनिवर्स, तो जितना भी एग्जिस्टिंग मैटर है स्पेस में, ठीक है, उसको यूनिवर्स माना जाता है। मतलब जो जो भी चीज़ है, ऐसा नहीं कि केवल सोलर सिस्टम है, ऐसे कई सोलर सिस्टम है यूनिवर्स में। फिर है ऑल सेलेस्टियल बॉडीज़ जो होती हैं वो यूनिवर्स में आती हैं। अब हम करेंगे टिक द करेक्ट आंसर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस समय में आपके जो है गूगल फॉर्म पे ज़्यादातर टेस्ट हो रहे हैं, तो उनके लिए ये इंपॉर्टेंट है। प्लेनेट जिसको अर्थ का ट्विन कहते हैं वो है वीनस। थर्ड नियरेस्ट प्लेनेट जो है सन का वो है Earth. All planets move around the sun, किस में घूमते हैं? एलोंगेटेड पाथ में। आप फोर आंसर्स देख लीजिएगा। फिर है फोर ऑप्शन देख लीजिएगा कि इसके फोर ऑप्शन क्या है उनमें से, या थ्री ऑप्शन क्या है उनमें से कौन सा सही है। यहाँ पे मैं सही वाले बता रहा हूँ। पोल स्टार किस तरफ होता है? तो वो नॉर्थ की तरफ होता है। और एस्ट्रॉइड्स जो कहते हैं वो कहाँ मिलते हैं? तो वो मार्स और जुपिटर के बीच मिलते हैं, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे जा सकते हैं। इनके थ्री ऑप्शंस अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि उनमें से आपको चूज़ करने होते हैं। फिर fill in the blanks group of stars जो ए, एक पैटर्न बनाता है उसको कॉन्स्टिलेशन कहते हैं। ह्यूज सिस्टम ऑफ स्टार को गैलेक्सी कहते हैं, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। सबसे क्लोज सेलेस्टियल बॉडी जो हमारे अर्थ के पास है वो है मून। अर्थ जो है वो थर्ड नियरेस्ट प्लेनेट है सन से। तो अब आपसे फर्स्ट पूछा जा सकता है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो अर्थ तो, तो कौन सी है, थर्ड है। अब आपसे पूछा जाए कि फिफ्थ कौन सी है, सिक्स्थ कौन सी है, sixth planet in solar system, तो आपको याद रहना चाहिए, ठीक है ना। Planet do not have their own heat and light, जैसा अपन ने देखा कि प्लेनेट के खुद के हीट और लाइट नहीं होते हैं। तो ये आपका फर्स्ट चैप्टर है। यदि आपको पूरा समझना है, पूरा आपको रीड करना है तो उसका वीडियो अलग है, उसको आप अलग से समझ लीजिएगा। अब हम चलते हैं चैप्टर नंबर टू में, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड। ये रिवीजन <clears throat> यहाँ हम रिवीजन कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। तो इसलिए पूरा चैप्टर आपको समझना है तो बार-बार कह रहा हूँ आप पूरा वीडियो देखिए, वो मैंने बहुत कम डेटा में आपके लिए बनाया है। इसके माध्यम से मैं आपका बहुत डेटा बचाता हूँ और आपको क्लैरिटी मिलती है पूरी क्लास में, इसलिए मैं आपको इस माध्यम से पढ़ाता हूँ। नहीं तो हम गूगल मीट में जब भी मिलेंगे तो हम उन क्वेश्चंस पर मैं सीधे आपसे पूछूँगा, अच्छा बताइए ना एट प्लेनेट के नाम बताइए, हाँ बताइए प्लेनेट और स्टार में क्या डिफरेंस है। फिर है what is the true shape of earth, earth का ट्रू शेप क्या है। Earth has geoid shape, earth जो है वो स्लाइटली फ्लैटेंड है नॉर्थ में और साउथ पोल में, और बल्ज है मिडिल में। ग्लोब क्या है, ग्लोब जो है वो ट्रू मॉडल ऑफ अर्थ है, ठीक। What is latitudinal value of Tropic of Cancer की लैटिट्यूडनल वैल्यू क्या है, twenty three and half degree north of equator में है। ध्यान रखिएगा कैंसर जो है नॉर्थ ऑफ इक्वेटर में है और कैप्रिकॉन जो है वो साउथ ऑफ। फिर थ्री हीट जोन कौन कौन से हैं अर्थ के, तो टॉरेड जोन, टेम्परेट जोन और फ्रिजिड जोन। ये मैंने अच्छे से समझाया है कि क्यों इनको, इनका नाम ऐसा है। कौन कौन से जोन है, टॉरेड, टेम्परेट और फ्रिजिड। फिर है what are the parallels of latitude and meridians of longitude. जितनी भी पैरेलल सर्कल हैं इक्वेटर और पोल्स में, उनको पैरेलल ऑफ लैटिट्यूड कहा जाता है, ठीक है ना। तो इक्वेटर टू पोल के बीच में जितनी भी इमेजिनरी पैरेलल हैं वो सभी क्या कहलाती हैं, लैटिट्यूड कहलाती है। और जो इमेजिनरी सेमी सर्कल लाइन है वो लॉन्गिट्यूड कहलाती है। तो अब ध्यान से आपको पहले तो वीडियो से समझना पड़ेगा कि लॉन्गिट्यूड किनको कह रहे हैं, लैटिट्यूड किनको कह रहे हैं, लैटिट्यूड कितनी है, लॉन्गिट्यूड कितनी है, ठीक है। ये अच्छे से आप देख लीजिएगा वीडियो। मैंने दो तरह के उसमें एक कार्टून वीडियो भी है टी टू की पढ़ाई वाला, और दूसरा ये वाला भी है सिंपल वाला, दोनों आपके लिए बनाए हुए हैं ताकि आपको ये लेसन अच्छे से समझ में आए।
फिर है why does the torrid zone receive maximum amount of heat. Torrid zone को सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ हीट क्यों मिलता है या क्यों सबसे ज़्यादा गर्म होता है टॉरिड जोन? क्योंकि वो बिल्कुल इक्वेटर के पास होता है और वहाँ पर सनलाइट जो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है ना। फिर 5:30 इंडिया में होता है तो 12 लंदन में क्यों होता है, तो ये भी आप बहुत अच्छे से समझिएगा। मैंने बहुत अच्छे से इसका वीडियो आपको बताया है कि अलग-अलग टाइम जोन होते हैं, ठीक है। तो जो इंडिया का टाइम है वो 5 आवर 30 मिनट अहेड है, मतलब लंदन के टाइम से पहले है, ठीक है, क्योंकि अर्थ जो हो रही है वो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, ठीक है ना। तो पहले क्या होगा, वो जो सन के सामने होगा इंडिया आएगा, फिर उसके बाद फिर क्या आएगा, लंदन आएगा। तो ये डिफरेंस होता है। फिर व्हाट इज़ द, और ये डिफरेंस अब आप कहेंगे कि भाई लंदन क्यों नहीं आ सकता पहले, तो अर्थ तो गोल है, तो ऐसा नहीं है। उसमें उन्होंने क्या किया है कि एक ज़ीरो डिग्री डिसाइड किया है जिससे फिर ये सब चीज़ें काउंट होती हैं। वो पहले आपको समझना पड़ेगा कि वो ज़ीरो डिग्री पैरेलल क्या है, ठीक है ना। फिर है the, the time in India कितना है, five hour thirty minute ahead है। फिर उसके बाद है tick the correct answer. Prime meridian की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो डिग्री। फ्रिजिड जोन कहाँ पर है, पोल्स में। टोटल नंबर ऑफ लॉन्गिट्यूड कितनी है, 360। लेटीट्यूड कितनी है बताइए, भूल गए, पता लगाइए कितनी है। अंटार्कटिक सर्कल कहाँ पर है, सदर्न हेमिस्फीयर में। ग्रिड किसको कहते हैं, लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के पैरेलल्स को कहते हैं। फिर फिल इन द ब्लैंक्स में आ जाइए। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कितना है, तो 23 एंड हाफ डिग्री साउथ में है। स्टैंडर्ड मेरिडियन कहाँ है इंडिया का, 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट में। कहाँ पर है, कौन सी जगह पर है, ये भी मैंने उसमें बताया वीडियो में। फिर ज़ीरो डिग्री मेरिडियन को क्या कहते हैं, प्राइम मेरिडियन। ये कहाँ पर है, यहीं से काउंट करते हैं, नहीं तो अर्थ तो राउंड है, पता कैसे चलेगा कौन सा कहाँ से शुरू हो रहा है। यहाँ से शुरू करते हैं ज़ीरो डिग्री मेरिडियन से। इसका टाइम डिसाइड करने में बहुत महत्व है, अच्छे से समझिएगा, इसको मैंने वीडियो में समझाया है। पर अभी आपको याद रखना है ज़ीरो डिग्री मेरिडियन को क्या कहते हैं, prime meridian. Distance between longitude जो होती है वो कहाँ डिफरेंट, कहाँ डिक्रीज होती है, पोल्स में। आर्कटिक सर्कल कहाँ पर है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। अब आते हैं मोशन ऑफ अर्थ में। तो सबसे पहला एंगल ऑफ इंक्लिनेशन कितना है अर्थ का, अर्थ का एंगल ऑफ इंक्लिनेशन एक्सिस में जो है वो 66 एंड हाफ डिग्री है। रोटेशन और रेवोल्यूशन क्या है, रोटेशन का मतलब है अर्थ अपने एक्सिस पे जो घूम रही है, जिसके कारण दिन और रात हो रहे हैं। रेवोल्यूशन क्या है, अर्थ जो है वो सन के चार, चारों ओर चक्कर लगा रही है, ठीक है ना, वो रेवोल्यूशन है। लीप ईयर कितने डेज़ का होता है, 366 डेज़ का होता है। क्या डिफरेंस ईयर है करना है आपको कि समर सॉल्स्टाइस और विंटर सॉल्स्टाइस में क्या डिफरेंस है। तो ये भी आप अच्छे से समझिएगा, क्योंकि अर्थ जो होती है वो झुकती है और झुकने की वजह से विंटर और समर सॉल्स्टिस होते हैं। तो ये आपको अच्छे से तभी समझ में आएगा जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि यदि आपको चैप्टर को समझना है तो टी टू की पढ़ाई वाला जो वीडियो है इसका वो ज़रूर देखिएगा, तब बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। समर सॉल्स्टाइस जो होता है वो 21 जून को होता है और लॉन्गेस्ट डे होता है उस समय में, शॉर्टेस्ट नाइट होती है। समर सीज़न होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और विंटर सीज़न होता है सदर्न हेमिस्फीयर में। विंटर सॉल्स्टाइस जो होता है वो 22 दिसंबर को होता है, लॉन्गेस्ट डे और शॉर्टेस्ट नाइट होती है, समर होती है सदर्न हेमिस्फीयर में। फिर विंटर सॉल्स्टाइस समझ में आ गया होगा आपको और उससे और अच्छे से समझ में आएगा। इक्विनॉक्स क्या होता है? जब डे और नाइट बराबर होते हैं अर्थ में उसे इक्विनॉक्स कहते हैं। वो दो डेट को आता है, 21 मार्च और 23 सितंबर। डेट अच्छे से याद रखिएगा, 21 March and 23 September. Why does the southern hemisphere winter होती है जबकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उस समय में दूसरा मौसम होता है? तो ये होता है एंगल होने की वजह से और between the angle और between earth axis and orbit. On twenty first June sunlight जो होता है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे गिरता है and hence it is summer solstice on northern hemisphere. अब आप कहेंगे ये तो हमें समझ में नहीं आ रहा, बिल्कुल नहीं आएगा आपको समझ में यदि आपने इसका वीडियो नहीं देखा तो, ठीक। तो 21 जून को क्या होता है, अर्थ की दूसरी पोजीशन होती है और 22 दिसंबर को अर्थ की दूसरी पोजीशन होती है और ये पोजीशन चेंज होना शुरू होती हैं तो वो उस उस डेट से हमारे यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ना और गिरना शुरू हो जाता है। जैसे सितंबर के बाद क्या होता है, धीरे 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 हम ठंडी का मौसम आने लगता है हमारे यहाँ, ठीक है ना। अभी देखिएगा आप जैसे सितंबर से हम आगे बढ़ते हैं तो धीरे धीरे टेम्परेचर कम होने लगता है। ये क्यों होता है? क्योंकि अर्थ जो होती है वो झुकती है। तो ये चीज़ आपको तभी समझ में आएगी जब आप इसको वीडियो में देखेंगे, ठीक। उसके बाद है पोल्स जो होते हैं उनमें सिक्स मंथ का डे और सिक्स मंथ की नाइट क्यों होती है, तो ये भी आपको उसी वीडियो को देख करके समझ में आएगा। मैं वीडियो की लिंक इसमें नीचे दे दूँगा, ठीक है। आपको जब आपको ये सेंड करूँगा तो मैं उसी के नीचे उसकी भी लिंक सेंड कर दूँगा, हालांकि मैंने पहले भी आपके साथ शेयर की है। अब आते हैं टिक द करेक्ट आंसर में। मूवमेंट ऑफ अर्थ को क्या कहते हैं? रेवोल्यूशन कहते हैं, ठीक है। सन के आजू बाजू जो मूवमेंट होता है और अपने एक्सेस पे जो होता है उसको रोटेशन कहते हैं। डायरेक्ट रेस जो होती है इक्वेटर पे कब गिरती है? 21 मार्च को, ठीक। क्रिसमस जो होता है समर में कहाँ मनाया जाता है? तो वो है ऑस्ट्रेलिया में।
और साइकिल ऑफ सीजन जो होते हैं वो किस वजह से होते हैं? और रेवोल्यूशन की वजह से होते हैं। फिर है फिल इन द ब्लैंक्स में लीप ईयर में कितने डेज होते हैं? 366 days. Daily motion of earth क्या कहलाता है? रोटेशन कहलाता है। ये रोटेशनल हो गया है, पर रोटेशन, रोटेशनल भी कह सकते हैं। कैसा मोशन होता है तो रोटेशनल होता है। फिर जो सन के आजू बाजू जो अर्थ है वो कैसे पाथ पे चलती है? लॉन्ग नेटेड या एलिप्टिकल ऑर्बिट पे चलती है, ठीक है। लॉन्ग नेटेड पाथ नाम है उसका और एलिप्टिकल ऑर्बिट पे चलती है। कैसे चलती है वो आपको समझ में आएगा वीडियो में। सन रेज जो होती हैं वो वर्टिकली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में कब गिरती हैं? ट्वेंटी फर्स्ट जून को। और डेज शॉर्टर होते हैं, मतलब दिन छोटे होते हैं, किस मौसम में? विंटर सीजन में, ठीक है। आप देखेंगे शाम जल्दी होने लगती है। फिर आते हैं मैप में। ये वाला चैप्टर भी मैंने बहुत डिटेल में आपको अच्छे से समझाया है। What are the three component of map, ये आपको याद रखने पड़ेंगे। तीन कंपोनेंट हैं, डिस्टेंस, डायरेक्शन और सिंबल। फिर है what are the four cardinal direction, कौन कौन से फोर कार्डिनल डायरेक्शन है, तो वो जो जनरल हमारे दिशाओं के नाम है, कौन कौन सी दिशाएँ होती हैं, नॉर्थ, ईस्ट, साउथ और वेस्ट। आप इनको आगे पीछे करके भी लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये नॉर्थ पहले लिखेंगे, आप ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ भी लिख सकते हैं। What do you mean by the term map, scale of map. तो मैप बनाने के लिए एक स्केल लेना पड़ता है। स्केल का मतलब है कि जो आप बता रहे हैं वो थोड़ा सा अच्छा लगे, समझ में आए, ठीक है, और उसमें एक वास्तविकता दिखे। तो उसमें जैसे एक सेंटीमीटर बराबर दस किलोमीटर ले लिए, तो इसका मतलब है कि यदि मैप में आप दिखा रहे हैं कि दो जगहों के बीच की दूरी मान लीजिए पाँच दस किलोमीटर है, तो मैप में वो एक सेंटीमीटर उनका स्केल दिखना चाहिए। मतलब यदि मान लीजिए कोई चीज़ दस किलोमीटर है तो एक सेंटीमीटर, बीस किलोमीटर है तो उनके बीच में मैप में कितना अंतर होना चाहिए बताइए आप, टू सेंटीमीटर। जैसे आपने मान लीजिए अपने इलाके का मैप बनाया और कोई मार्केट पाँच किलोमीटर है, तो वो आपके घर से पाँच किलोमीटर है, तो आपके घर से वो मार्केट की जो डिस्टेंस होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, वन सेंटीमीटर। तो ये आपने एक स्केल लिया, ठीक है, मैप बनाने का। फिर how are the maps more helpful than a globe. Maps जो है ग्लोब से ज़्यादा हेल्पफुल क्यों हैं? क्योंकि ग्लोब जो होता है तब हम जब हम पूरी अर्थ को होल लेकर के स्टडी करना चाहते हैं तो ग्लोब अच्छा होता है, परंतु जब हम केवल पार्ट की स्टडी करना चाहते हैं तो मैप यूज़फुल होता है। तो ये क्वेश्चन आपसे गूगल फॉर्म में पूछा जा सकता है कि जब हम होल अर्थ की स्टडी करना चाहते हैं तो हमें क्या यूज़ करना चाहिए, क्या यूज़ करना चाहिए, ग्लोब। जब हमें किसी पार्ट की स्टडी करना है तो क्या यूज़ करना चाहिए, मैप। मैप से हमको क्या देखने को मिलता है, फिजिकल फीचर देखने को मिलता है, पॉलिटिकल बाउंड्रीज देखने को मिलती हैं, ठीक है ना।
स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, रोड मैप्स भी होते हैं, रेनफॉल मैप भी होते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फॉरेस्ट होते हैं, तो कई तरह के मैप होते हैं। फिर मैप और प्लान में क्या अंतर है? तो मैप जो होता है वो अभी आपको बताया, रिप्रेजेंटेशन ऑफ अर्थ सरफेस और a part of it on a sheet of paper. It can be used for representing country, state, village और टाउन, ये सब दिखाने के लिए मैप का यूज़ होता है। प्लान जो होता है वो स्मॉल एरिया का बनाया जाता है एक शीट ऑफ पेपर पर, और ये जो होता है उन चीज़ों को बना दिखाए दिखाने के लिए बनाया जाता है जो मैप पे नहीं दिखाई जा सकती, ठीक है ना। फिर है <clears throat> लार्ज स्केल मैप जो होते हैं वो डिटेल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। ये एक क्वेश्चन का आंसर है, मैंने इसका लार्ज स्केल मैप क्या दिखाते हैं ये मैं इसका क्वेश्चन लिखना भूल गया यहाँ पर। फिर है how do symbol help in reading map. Symbol से हमको है कैसे पता चलता है, तो ट्री का सिंबल अलग होता है, पोस्ट ऑफिस का अलग होता है, रेलवे लाइन का अलग होता है, और तरह तरह के कलर शेड होते हैं, ठीक है ना। फिर टिक द करेक्ट आंसर है कि मैप जो फॉरेस्ट को दिखाते हैं उनको कौन सा मैप कहते हैं, उनको थीमेटिक मैप कहते हैं। ब्लू कलर जो होता है वो मैप में क्या दिखाने के लिए यूज़ होता है, वाटर बॉडीज़ को दिखाने के लिए यूज़ होता है। कंपास से हम क्या पता करते हैं, डायरेक्शन का पता करते हैं, और स्केल क्यों ज़रूरी है, मैप के लिए ज़रूरी है। तो I hope कि आपको ये लेसन, क्योंकि मैंने यहाँ पर सिर्फ उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को समझाया है, इसकी डिटेल मैंने बहुत अच्छे से वीडियो में बताई है। तो आपको यदि पूरा अच्छे से समझना है लेसन को तो आप मेरे बड़े वीडियोस देखिए जो मैंने बहुत कम डेटा में आपके लिए बनाए हैं। आप देखिएगा जितना एक गूगल मीट में आपका डेटा लगता है उतने में तो मेरा पूरा कोर्स हो जाएगा, ठीक है। तो और आपका डेटा बचेगा और आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो जो भी आपने तैयारी की है वो हम गूगल मीट पर डिस्कस करेंगे। Thank you very much.